Blundstone Arena Bellerive Oval इसको कहते हैं। Hobart के अंदर एक ग्राउंड है, तस्मेनिया के अंदर खूबसूरत है मैदान आप देख सकते हैं। तो आप देखो इस वन्यू के ऊपर 11 जनवरी को रिसेंटली मैच हुआ था बीबीएल का, Hobart Hurricanes versus Adelaide Strikers का। क्या हुआ था इस क्लैश के अंदर? हुआ कुछ नहीं, जो टीम पहले बैटिंग करने आती है डेढ़ सौ बनाती है आठ विकेट के नुकसान पे। ये बनाया था Hobart हरिकेन्स ने। एडिलेड स्ट्राइकर्स चेस करने आती है और इन्होंने 18.1 ओवर्स के अंदर टारगेट चेस कर लिया था। ये वही मैच है जिसके अंदर वेदरलार्ड फॉर्म में आ गया था। फिर इससे पहले 155 बना 10 विकेट के नुकसान पे। फिर जो टीम चेस करने आती है डीएलएस मेथड लगता है और जो टीम चेस कर रही होती है उसको जीत दे दी जाती है। 6.3 ओवर्स के अंदर 67 उन्होंने बना लिया था। ये I think Melbourne stars के अगेंस्ट मैच था। 183 बना, पाँच विकेट के नुकसान पे। चेस करने वाली टीम एक ओवर रहते टारगेट चेस कर गई। 180 बना और यहाँ पे टारगेट चेस नहीं हुआ, एक सौ छप्पन पे टीम रुक गई, 135 बना और सामने वाली टीम 17 ओवर में चेस कर गई। तो फ्लैट विकेट रहता है, आप मान के चलिए 160 170 यहाँ पे मिनिमम बनना चाहिए, क्योंकि दोनों टीम्स के अंदर तगड़े तगड़े बैटर्स हैं, अच्छे ऑलराउंडर्स हैं। ऑस्ट्रेलिया की बात करते हैं, इस मैदान पे तीन मैच खेला है, वेस्ट इंडीज से कम खेला है। वेस्ट इंडीज ने चार खेल के एक मैच जीता है सिर्फ, ऑस्ट्रेलिया तीन खेली और तीनों जीती है। बैटिंग फर्स्ट सोलह मैचेस जीते गए हैं, चेस करते हुए स्वनी के ऊपर चौदह मैचेस जीते गए हैं। मेरे हिसाब से जो भी टीम टॉस जीतेगी वो सबसे पहले गेंदबाजी करना पसंद करेगी, चेस करेगी, क्योंकि अभी वहां पर सेकंड इनिंग्स में बॉल स्किड करके बैट पे अच्छे से आती है और तस्मेनिया में हल्का से ड्यू फैक्टर आता है सेकंड इनिंग्स में। जितना मैंने यहाँ पे मैचेस देखे बीबीएल के अंदर, सेकंड इनिंग्स में बॉल स्किड करके बैट पे अच्छी गति से आती है ओस की वजह से, जो हल्का ओस आता है, ज़्यादा नहीं थोड़ा सा। और प्रति ओवर यहाँ पे 8.7 के आसपास रन बने थे इस बीबीएल के अंदर जो रिसेंटली हुआ था। जो लास्ट मैच था Hobart वर्सेस एडिलेड स्ट्राइकर्स का, उस मैच के अंदर पांच विकेट पेसर का था, तीन विकेट स्पिनर्स के थे। ओवरऑल विकेट कॉलम क्या कह रहा है, लास्ट तीस मुकाबलों के अंदर पेसर्स ने 260 विकेट निकाला, पहली पारी में 136, दूसरी पारी के अंदर 124। राइट आर्म पेसर 209, लेफ्ट आर्म पेसर्स का इक्यावन विकेट है। स्पिनर्स की बात करते हैं, इन्होंने यहाँ पर 108 विकेट निकाला है। पहली पारी में 55 में साइड होता हूं, दूसरी पारी के अंदर तिरपन। ऑफ स्पिनर्स का 34 है, लेग स्पिनर्स का 33, चाइनामैन का 14, लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स स्पिनर्स का 27 विकेट है। अब पिचेस की फोटोज देखते हैं। रिसेंटली इस वनडे के ऊपर Australia women versus South Africa women का मैच हुआ था। जी हाँ, उसके बाद यहाँ पर हमने देखा South Australia women versus Western Australia women का यहाँ पर डब्ल्यू एन का मैच हुआ। तो रिसेंटली यहाँ पे 10 दिन के अंदर क्रिकेट खेली गई है, ये भी आपको ध्यान रखना है। तो आप देखो ऐसी यहाँ पर पिच दिखी थी recently Australia versus South Africa, आपको लोगो भी दिख रहा होगा, ये देखो रिसेंटली यहाँ पे एक टी ट्वेंटी मैच हुआ था। अब आप देख सकते हैं यहाँ पे लिखा भी आ रहा है third women's T twenty I Blundstone Arena Hobart. नीचे आप देख सकते हैं ऐसी पिच दिखी थी रिसेंटली यहाँ पे इंटरनेशनल गेम में। लास्ट टाइम बीबीएल का मैच था Hobart Hurricanes versus Adelaide Strikers का, तब पिच यहाँ ऐसी दिखी थी। सपाट ट्रैक, एकदम चाबुक कहते हैं ना, मक्खन जैसा ट्रैक होता है। ये देखो आप, ऐसी पिचेस होती है। सबसे कम टर्न इस बार Blundstone Arena पे देखने को मिला बीबीएल के अंदर, 1.4 डिग्री स्पिन ज्यादा बॉल विनी। पूरे तस्मेनिया तस्मानिया के एरिया के अंदर यूटीएस भी एक स्टेडियम है, ठीक है। डायमेंशन सामने बहत्तर स्क्वायर आपको 67, 57 दिख जाती है और सामने बहत्तर जैसा कहा। और एक और डायमेंशन देख लो, सामने तिहत्तर स्क्वायर इकसठ और चौंसठ बीच वाली पिच पे मैचेस जब होता है। और ये देखो आप, ऐसा स्टेडियम दिखता है, ये बहुत ही प्यारा स्टेडियम है। ये डेरवेट रिवर है इसके पास, ठीक है। और ये स्टेडियम एक नदी है डेरवेट नाम से, रिसर्च करके आता हूँ मैं, ऐसे वीडियो नहीं बना रहा। पीछे आपको पहाड़ दिख जाता है, जिसको वेलिंगटन माउंटेन कहते हैं। ये भाई साहब बहुत ही तगड़ा स्टेडियम है। ये special pitch report from Tasmania, कैसे लिखी मेरे को कमेंट करके बताना। बारिश के जीरो परसेंट चांसेस है। आगे की तरफ चलता है।